हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग सब अच्छे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो welcome back to my channel JINIA DHANKHAR guys. आज हम लोग स्टार्ट करेंगे chapter number first, that is chemical reactions and equations. ठीक है, ये वाला चैप्टर हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे। और मैंने आप लोगों को जब मैंने सिलेबस का डिस्कशन किया था तो मैंने आप लोगों को बताया था कि इसमें दो टॉपिक नहीं करने हैं, कोरोजन एंड रेंसिडिटी वाला टॉपिक आप लोगों को नहीं करना है, बाकी कंप्लीट चैप्टर हम लोगों को तैयार करना है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। देखिए केमिकल रिएक्शन, सबसे पहले तो हम लोग चैप्टर से समझते हैं कि हमें क्या-क्या उसके अंदर समझना पड़ेगा। जब भी कोई केमिकल चेंज होता है, ठीक है, जब भी कोई केमिकल चेंज होता है, कुछ बनता है, कुछ ब्रेकडाउन होता है, ठीक है, तो केमिकल, जब हम केमिस्ट्री की बात करते हैं ना तो यहीं पे समझ लो आप लोग, दो चीज़ें हैं। एक होता है एलिमेंट, बहुत ही बेसिक तरीके से मैं पढ़ा रही हूँ, बहुत ही बेसिक स्टार्ट कर रही हूँ मैं, ठीक है। एक होते हैं एलिमेंट्स। एलिमेंट्स क्या हो गए, जैसे कि सोडियम हो गए, ठीक है, सोडियम हो गया, क्लोराइड हो गया, कैल्शियम हो गया, ये क्या है, ये एलिमेंट्स हैं। अगर मैं कंपाउंड की बात करूँ ना, कंपाउंड आप लोगों ने पढ़ा होगा डेफिनेशन कि दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स मिलके क्या बनाते हैं, कंपाउंड बनाते हैं, ठीक है। जैसे कि सोडियम क्लोराइड NaCl, तो ये क्या हो जाएगा, एक कंपाउंड हो जाएगा, ठीक है। तो इन दो का हम लोग आगे यूज़ करेंगे, कैसे करेंगे वो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। तो केमिकल रिएक्शंस क्या है, इसमें हम लोग डिफरेंट टाइप के रिएक्शंस देखेंगे। कुछ में बनेगा, कंपाउंड्स ब्रेक डाउन होंगे, कुछ में बने, बनेगा कुछ समथिंग बन के आएगा, रिजल्ट में कुछ प्रोडक्ट हम लोगों को मिलेगा, ठीक है। तो देखो केमिकल रिएक्शन क्या है, <clears throat> द ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्म होना of a chemical substance into another chemical substance. कोई भी एक सब्सटेंस है, ठीक है, उसके अंदर कोई भी चेंजमेंट आया, ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब क्या होता है, चेंज होना, कुछ भी चेंज हुआ या फिर हम कह सकते हैं ट्रांसफॉर्म हुआ, ठीक है, into another chemical substance. Suppose करो अनदर केमिकल सब्सटेंस जो हमें मिला है वो कुछ ऐसा है, ठीक है, तो हम इसको नाम दे देंगे केमिकल रिएक्शन का। समझ में आया? जब कोई भी केमिकल सब्सटेंस किसी दूसरे केमिकल सब्सटेंस में ट्रांसफॉर्म होता है या चेंज होता है, उसको केमिकल रिएक्शन बोल देते हैं, ठीक है। जैसे कि रस्टिंग ऑफ आयरन, <clears throat> आपकी बुक में दिया गया है, अगर आप लोग जो पेन होता है, तवा होता है, अगर उसको ह्यूमिड एटमॉस्फेयर में बाहर छोड़ दोगे तो क्या हो जाएगा, उस पर जंग लग जाएगा, ठीक है, रस्टिंग हो जाएगी आयरन पे, रस्टिंग ऑफ आयरन, ये भी क्या है, केमिकल चेंज है। अच्छा, एक चीज़ क्लियर करना कि एक होता है केमिकल चेंज, एक होता है फिजिकल चेंज, ठीक है। ये नेक्स्ट स्लाइड में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि दोनों में क्या फ़र्क है। पहले केमिकल का समझो आप लोग, ठीक है।
जैसे कि रस्टिंग लगा आयरन पे तो वो केमिकल चेंज कहलाएगा, ठीक है, केमिकल रिएक्शन के अंडर आ गया ये। सेकंड है formation of curd from milk, milk है उससे कर्ड का बन जाना, तो पूरा वो केमिकली चेंज हो गया ना, ठीक है। मिल्क का कुछ और पीएच था, अब कर्ड का कुछ और पीएच हो गया, ठीक है, केमिकली पूरा चेंज हो गया है। डाइजेशन ऑफ फूड, बॉडी के अंदर, स्टमक के अंदर, ठीक है, जब खाना जाता है तो वो ब्रेकडाउन भी होता है, मैक्रो मॉलिक्यूल से माइक्रो मॉलिक्यूल्स बनते हैं। सपोज करो आपने खाना खाया, ठीक है, आपने एक चपाती खाई है, अब ये क्या करेगी, आपने, आपने बाइट को तोड़ तोड़ के खाना शुरू कर दिया, आपकी बॉडी में ये जाना शुरू हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा ना, आपके जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसके अंदर ये जाएगा, यहाँ पे कुछ एंजाइम्स हैं, एंजाइम्स हैं वो इसके ऊपर वर्क करेंगे और इस खाने को ब्रेक डाउन करना शुरू कर देंगे, ठीक है, ब्रेक डाउन करना शुरू कर देंगे। अब जो ब्रेक डाउन वाला काम होगा ना, उसके अंदर क्या आ गया, केमिकल रिएक्शन, पूरा केमिकली वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। पहले कुछ और फॉर्म थी, फिर कुछ और फॉर्म बन गई, राइट। तो ये है केमिकल रिएक्शन। अब यहाँ पे दो चीज़ें हैं, आप लोगों को समझना है ये डिफरेंस। ये तो है यहाँ पे केमिकल चेंज, केमिकल, ठीक है, केमिकल चेंज, और ये है फिजिकल, फिजिकल चेंज। अब कंबशन हुआ है, ठीक है, तो ये है एक केमिकल रिएक्शन का पार्ट, ठीक है। किसी भी चीज़ का सड़ना, रोटिंग होना, ये क्या है, केमिकली पूरा चेंज हो गया। या फिर रस्टिंग हो जाना, ठीक है, ये नेल है, इसके ऊपर जंग लग गया है, तो ये क्या कहलाएगा, ये एक केमिकल चेंज कहलाएगा, राइट। डाइजेशन का प्रोसेस है, मैंने पीछे बताया, एंजाइम्स ब्रेक डाउन करते हैं, ये भी पूरा केमिकली, केमिकल चेंज के अंदर आता है, राइट। फिजिकल चेंज में जैसे कुछ भी है, हम लोग चॉपिंग कर रहे हैं, ठीक है, हम लोग वेजिटेबल्स की चॉपिंग कर रहे हैं, हम लोग सब्जियां काट रहे हैं, तो क्या करेंगे, उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट देंगे, ठीक है। सपोज करो ये कोई भी सब्जी है, ठीक है, ये आलू है, इसको हमने काट के छोटे-छोटे पीसेस में बना दिया, तो ये हमने क्या कर दिया, ये इसको फिजिकली हमने चेंज कर दिया। या फिर कुछ भी हम बॉयल कर रहे हैं तो वो क्या कहलाएगा, फिजिकल चेंज कहलाएगा, राइट। कुछ भी चीज़ का मेल्ट हो रहा है, जैसे अब आइस है, आइस से मेल्ट होके वाटर बन जाता है, तो ये भी एक फिजिकल चेंज के अंदर आता है, ठीक है। कोई भी चीज़ का श्रेड होना, ठीक है, हमने कुछ भी पेपर को डाल दिया और फिर वो नीचे श्रेड होके आ गया, ये भी एक फिजिकल चेंज है, मतलब हमने सिर्फ फॉर्म चेंज कर दी, राइट। तो ये कहलाएगा फिजिकल और केमिकल चेंज के बीच में डिफरेंस। आई होप आप लोगों को अभी अच्छे से हर चीज़ समझ में आ रही है, ठीक है।
देखिए केमिकल रिएक्शन जो चैप्टर है ना, वो पढ़ने का मोटिव ही यही है कि आप लोगों को इस चीज़ के बारे में थोड़ा सा आइडिया हो कि अपने सराउंडिंग में जो जो चीज़ें होती हैं नेचर में, वो केमिकल चेंज है या फिर फिजिकल चेंज है, ठीक है। अगर तो वो केमिकल चेंज है तो वो कितने टाइप का केमिकल चेंज हो सकता है, ठीक है, कितने टाइप की केमिकल रिएक्शंस हो सकती हैं। हम कुछ ना कुछ नया बनाते हैं लैब के अंदर, हम कुछ कंपाउंड्स को ब्रेक डाउन करते हैं, देखते हैं कि उसके बाद में हमें रिजल्ट क्या मिला, या फिर कुछ भी दो एलिमेंट्स को जोड़ते हैं हमें एक कंपाउंड मिलता है, तो देखते हैं रिजल्ट में हम लोगों को क्या मिला, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों की नॉलेज होनी आप लोगों को बहुत ज़रूरी है, ठीक है, इसीलिए हम लोग ये चैप्टर को पढ़ रहे हैं। अब दो चीज़ें हैं, जैसे आपने एलिमेंट्स और कंपाउंड्स का पढ़ा था, ठीक है, उसको समझा था कि क्या होते हैं, तो मैं रिकैप करना चाहूँगी एक बार। एलिमेंट्स का जब भी नाम आता है तब आप लोग क्या देखेंगे एलिमेंट में कि सोडियम, जितने भी जैसे पीरियोडिक टेबल में एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, सोडियम, कैल्शियम, पोटेशियम, सल्फर, ये सारे एलिमेंट्स हैं। अगर दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट्स को मिला देंगे तो वो कंपाउंड बन जाएगा, राइट। ये चीज़ आप लोगों को अच्छे से याद हो गई, आई थिंक अब दोबारा याद करने की इसको नीड नहीं पड़ेगी, ठीक है। ऐसे ही समझो रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स क्या होते हैं। प्रोडक्ट, बहुत बार आपने इस चीज़ को सुना होगा कि आ, हमने ये काम किया और लास्ट में हमारा प्रोडक्ट बनके ये तैयार हो गया, ठीक है। अक्सर आप लोगों ने सुना होगा ये चीज़, ये बातें करते हुए कि हमने ना कुछ ऐसे तैयार किया था लैब में और फाइनल प्रोडक्ट हमारा ये है, ठीक है। तो प्रोडक्ट क्या होता है पहले तो ये समझो। जब भी कोई नया सब्सटेंस बनता है, तैयार होता है, तो as a result chemical reaction के अंदर उसको प्रोडक्ट कहते हैं, और जो सब्सटेंसेस टेक पार्ट करते हैं केमिकल रिएक्शन में उनको रिएक्टेंट्स कहते हैं, क्योंकि ये रिएक्ट करते हैं आपस में, तभी तो प्रोडक्ट तैयार हुआ। अगर रिएक्टेंट ही नहीं होंगे तो प्रोडक्ट तैयार नहीं हो सकता, ठीक है। तो प्रोडक्ट तो वो हो गया जो नया सब्सटेंस बना है, ठीक है, और रिएक्टेंट क्या हो गया जिसने भी केमिकल रिएक्शन के अंदर, अब क्योंकि केमिकल रिएक्शन वाला हम लोग पार्ट कर रहे हैं, ये चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो जो भी सब्सटेंस हिस्सा लेंगे केमिकल रिएक्शन में वो रिएक्टेंट्स कहला देंगे, सिंपल। ओके, एग्जाम्पल की बात करें तो मैग्नीशियम है, ऑक्सीजन है, मिलके क्या बना देगा मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है, MgO। अब यहाँ पे बैलेंसिंग की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे ये टू टू क्यों लगाया है, आगे मैं बैलेंसिंग करनी सिखाऊंगी इस चीज़ की, ठीक है। लेकिन आपको एग्जाम्पल अगर लिखना है तो आप ऐसे ही लिखेंगे, टू मैग्नीशियम के यहाँ पे हो जाएंगे मॉलिक्यूल्स, ठीक है, एटम्स हो जाएंगे, और टू यहाँ पे हो जाएंगे ऑक्सीजन के एटम्स, राइट। और यहाँ पे टू मैग्नीशियम ऑक्साइड के यहाँ पे हम लोगों को मिल गया है रिजल्ट के अंदर। ओके, अब केमिकल रिएक्शंस के कुछ करेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जैसे कि आप किसी को आइडेंटिफाई करते हैं, जैसे कि आप बोलेंगे कि क्लास का मॉनिटर क्या है, करेक्टरिस्टिक्स, क्या करेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए क्लास के मॉनिटर की, ठीक है। सबसे पहले तो वो पंचुअल होना चाहिए। मैं एक जनरल बात कर रही हूँ ताकि केमिकल रिएक्शंस के करेक्टरिस्टिक की बात आए तो फटाफट से दिमाग में क्लिक करे कि क्या बताया था केमिकल रिएक्शन के करेक्टरिस्टिक्स की जब बात आई थी तो क्या-क्या पॉइंट्स थे। सबसे पहले होना चाहिए कि वो पंचुअल हो, ठीक है, उसके अंदर लीडरशिप क्वालिटी होनी चाहिए, उसके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए। ऐसे ही कुछ केमिकल रिएक्शन के अंदर कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं, जैसे कि चेंज इन स्टेट। अगर स्टेट तीन टाइप की होती हैं, ठीक है, सॉलिड, लिक्विड और गैस, ठीक है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। समझ में आया? यहाँ पे ये गैस है, गैस है, यहाँ पे ये सॉलिड लिखा हुआ है एग्जाम्पल में, ठीक है, ये है आपका एग्जाम्पल। तो तीन स्टेट है यहाँ पे, सॉलिड, लिक्विड, गैस। इतना समझ में आया? अगर तो सॉलिड से लिक्विड कुछ बन रहा है या लिक्विड से गैस कुछ बन रहा है तो यहाँ पे स्टेट चेंज हो गई है, ठीक है। अगर आइस है, आइस है, ठीक है, आइस का हमने क्या किया, अगर तो सपोज करो आइस है, आइस को पिघल के वाटर बनना होगा, ये तो क्या है, एक टाइप का फिजिकल चेंज है, इसमें कुछ भी अलग से कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज मत होना, जहाँ पे ये आइस वाला एग्जाम्पल आएगा ना, इसीलिए मैंने एक करेक्टरिस्टिक के अंदर स्टार मार्क करके बताया, आइस से वाटर बनेगा ना, तो ये क्या है, एक फिजिकल चेंज है। अक्सर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है और ये कंफ्यूज करता है, ठीक है। सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस, हालाँकि यहाँ पे भी तो स्टेट चेंज हुई है बट वो खुद से हुई है, उसको केमिकली उसमें कुछ चेंज करने की ज़रूरत हमें नहीं पड़ रही, ठीक है। इतना समझ में आया। अब यहाँ पे बात कर रहे थे हम लोग यहाँ पे इसके एग्जाम्पल की, जैसे कि अमोनिया है एन एच थ्री प्लस में H C M, H C L है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, तो वो क्या बना देगा, अमोनियम क्लोराइड बना देगा, ठीक है। तो यहाँ पे गैस था, यहाँ पे गैस था, स्टेट चेंज होके बन गया सॉलिड। अब ये है सॉलिड, यहाँ पे क्रिस्टल्स आप लोग देख पा रहे हैं, ये क्या है, अमोनियम क्लोराइड के क्रिस्टल्स हैं, ठीक है, समझ में आया इतना। दूसरा है यहाँ पे चेंज इन कलर, या तो स्टेट चेंज हो जाए या फिर कलर चेंज हो जाए, ठीक है। कोई भी हम कुछ कर रहे हैं केमिकल, हम कोई भी रिएक्शन कर रहे हैं, हमें पता नहीं है वो केमिकल रिएक्शन है, अगर तो उसका कलर चेंज हो गया तो इट मीन्स वो केमिकल रिएक्शन है, ठीक है। जैसे कि the reaction between citric acid and the potassium permanganate, citric acid and potassium permanganate का जब हम लोग रिएक्शन करते हैं, सीट्रिक एसिड का अगर आप लोगों से फॉर्मूला पूछ लिया जाएगा केमिकल फॉर्मूला तो क्या हो जाएगा, कैसे लिखना है, कैसे याद करना है, देखो सी एच ओ ऐसे लिख देना, ठीक है। अब यहाँ पे सिक्स लगा देना, यहाँ पे सेवन लगा देना, यहाँ पे एट, ये तैयार हो गया आपका सीट्रिक एसिड का फॉर्मूला, ठीक है। पोटेशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर, ठीक है। ये दोनों के बीच में जब रिएक्शन होगी तो क्या होगा, change in colour from purple to colourless. कैसे होगा, पोटेशियम परमैंगनेट पहले पर्पल कलर का था, अब वो क्या कहलाएगा, कलरलेस कहलाएगा, क्योंकि सीट्रिक एसिड के साथ में उसने रिएक्ट किया है। ये है के के एम एन ओ फोर, ठीक है। अब ये क्या हो गया, ये कलरलेस हो गया। तो ये एक करेक्टरिस्टिक हो गई केमिकल रिएक्शन की कि हाँ भाई ये केमिकल रिएक्शन चल रहा है, ठीक है। पोटेशियम परमैंगनेट सीट्रिक एसिड के साथ में रिएक्ट करेगा तो इसका कलर चेंज हो जाएगा पर्पल टू कलरलेस, ओके। इसके बाद में है evolution of gas, third characteristic evolution of gas, या तो फिर गैस का इवॉल्व हो, ठीक है। जैसे कि the chemical reaction between the zinc and the dilute sulphuric acid characterised by the evolution of hydrogen gas. ये जो यहाँ पे इक्वेशंस दिए गए हैं ना एग्जाम्पल आप लोगों को, ये इंपॉर्टेंट होते हैं, ये सबके याद करने हैं एग्जाम्पल्स, ठीक है, सबके याद करने हैं, क्योंकि जब भी कोई डेफिनेशन आप लोग लिखेंगे ना तो ये लास्ट में ज़रूर लिखेंगे, राइट। इसके बाद में देखो जिंक है, ये सॉलिड स्टेट में है, स्टेट्स भी लिखनी है इसकी, आगे जब बैलेंसिंग करेंगे ना हम लोग उसकी तब अच्छे से समझाऊंगी मैं ये चीज़, ठीक है। डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड क्या बना देगा, जिंक सल्फेट बना देगा, और हाइड्रोजन गैस यहाँ पे जो ये सिंबल है इसका मतलब है इवॉल्व हो रही है, निकल रही है, ठीक है, इवॉल्व हो रही है, <clears throat> इवोल्यूशन हो रहा है, बाहर निकल रही है, ओके। इसके बाद में फोर्थ है चेंज इन टेम्परेचर। देखो क्या क्या पढ़ा, या तो स्टेट में चेंज हो जाए, या कलर में चेंज हो जाए, या फिर गैस निकल जाए, तीन चीज़ें पढ़ी हैं। फोर्थ में है टेम्परेचर अगर चेंज होता है तो the chemical reaction between the quick lime to form the slaked lime is characterised by the change in temperature, ठीक है। जब क्विक लाइम <clears throat> क्विक लाइम जो है स्लेक्ड लाइम बनाता है, स्लेक्ड लाइम, तो टेम्परेचर चेंज हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे इसका टेम्परेचर, जो स्लेक्ड लाइम है उसका टेम्परेचर यहाँ पे बढ़ जाता है, ठीक है, तो ये कुछ गरम गरम सा हो जाता है, तो वो कहलाएगा यहाँ पे change in temperature, okay. Hydrogen gas का एवोल्यूशन मैंने आप लोगों को बताया था, तो आपकी एक यहाँ पे डायग्राम दिया गया है, एक पिक्चर दी गई है, उसमें ये दिखा रखा है कि यहाँ पे हाइड्रोजन गैस निकल रही है, एक पॉप साउंड क्रिएट हो रही है। एनसीईआरटी का क्वेश्चन है इसमें, एनसीईआरटी का क्वेश्चन तब मैं कराऊंगी, तब मैं ये अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है। अभी बस इतना समझ लो कि हमने क्या किया, यहाँ पे हाइड्रोजन गैस के यहाँ पे बबल्स बनने शुरू हो गए, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड इसके अंदर डाला है और जिंक के ग्रेन्यूल्स डाले हैं। ये ग्रेन्यूल्स दिख रहे हैं आप लोगों को, ये जिंक के ग्रेन्यूल्स डाल रखे हैं, ठीक है। अब क्या किया हमने, यहाँ पे एक ट्यूब ली, उसके अंदर यहाँ पे नीचे सोप सॉल्यूशन है, जैसे ही डाला तो ये पट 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 करके पॉप साउंड निकलेगा और यहाँ पे हमें पता चल जाएगा। तब हम बर्निंग कैंडल को पास में लेके आएंगे कि हाँ भाई अगर पट पट से कुछ हो रहा है तो मतलब यहाँ पे हाइड्रोजन गैस निकल रही है। इसको अच्छे से और ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी, हालांकि इसके अंदर समझ में आ चुका है। डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड और जिंक के ग्रेन्यूल्स हैं, हाइड्रोजन गैस के बबल्स निकल गए, हमें कैसे पता लगेगा? सोप के सॉल्यूशन में जब इसको डालेंगे तब पता लगेगा, और यहाँ पे जलती हुई कैंडल को पास में लेके आएंगे तो पॉप लाइक साउंड करेगा, ठीक है। एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, ये मैं कराऊंगी आप लोगों का। केमिकल रिएक्शन पता चल गई क्या होती है, ठीक है। जब ट्रांसफॉर्मेशन होती है सब्सटेंस की, नया सब्सटेंस बनता है, उसको केमिकल रिएक्शन कहते हैं। केमिकल इक्वेशन क्या होती है? इक्वेशन देखो, इक्वेशन बनाने की नीड क्यों पड़ी? शॉर्ट फॉर्म में लिखने के लिए। <clears throat> अगर हमें कोई भी रिएक्शन को शॉर्ट फॉर्म में लिखना है, अब मैं अगर बड़ा बड़ा करके लिखूं, ठीक है, अगर मैं कोई चीज़ को बड़ा बड़ा करके लिख रही हूँ, जैसे कि यहाँ पे जिंक है प्लस में सल्फ्यूरिक एसिड है, तो वो क्या बन, बन जाएगा, जिंक सल्फेट हो जाएगा। तो मैं इतना अगर बड़ा बड़ा करके लिखूंगी तो वो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो उसको शॉर्ट फॉर्म में करने के लिए केमिकल इक्वेशंस के फॉर्म में लिखते हैं हम लोग, उसकी इक्वेशन बना देते हैं, ठीक है। कुछ सिम्बल्स लगाते हैं लेफ्ट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में कुछ फॉर्मूलेज होते हैं, तो वो हम तैयार करके पूरी इक्वेशन बनाते हैं, ठीक है। रिप्रेजेंटेशन, रिप्रेजेंट करना ऑफ अ केमिकल रिएक्शन, किसी भी केमिकल रिएक्शन को रिप्रेजेंट करना यूजिंग सिंबल्स, सिंबल्स यूज करते हैं, ठीक है। And formula of the substance is called chemical equation. कोई भी चीज़ को सिंबल यूज करेंगे प्लस का, ठीक है, उसका स्टेट लिखेंगे कि वो एक्वस है, लिक्विड है या सॉलिड है, ठीक है, उसके स्टेट लिखेंगे, प्लस का साइन लगाएंगे कि कुछ भी दो चीज़ हैं, यहाँ पे एक चीज़ है, यहाँ पे ये चीज़ है, कंबाइन होके कोई भी चीज़ को कॉम्बिनेशन रिएक्शन में कुछ भी हमें अलग मिल रहा है यहाँ पे रिजल्ट, ठीक है। तो ये कुछ सिंबल्स हो गए, इनके फॉर्मूले हम लोग लिखेंगे, उनका रिप्रेजेंट करना is known as chemical equation. अब ये देखो कैसे होता है, जैसे कि हाइड्रोजन प्लस में ऑक्सीजन, अगर ऐसे लिखते हो तो बड़ा बड़ा हो गया ना, अगर इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखोगे तो एच टू प्लस में O two, H two O, H two O, right. M G plus में ओ टू, एम जी ओ, ये अनबैलेंस्ड इक्वेशन है, ठीक है। ये जो बैलेंसिंग नहीं कर रखी इक्वेशन की, क्योंकि यहाँ पे एच टू के दो मॉलिक्यूल्स हैं, इसके पास में भी दो है, लेकिन यहाँ पे सिंगल है, बैलेंसिंग नहीं है, सिर्फ आपको एग्जाम्पल के तौर पे समझा रही हूँ, ठीक है। अब केमिकल रिएक्शन ही दो टाइप की होती हैं, यही से क्वेश्चन बनता है, यही से तो हमारा क्वेश्चन तैयार होता है, ठीक है। एक होती है अनबैलेंस्ड, जिसको स्केलेटल केमिकल इक्वेशन बोलते हैं, दूसरी होती है बैलेंस्ड।
<clears throat> आप लोगों को क्वेश्चन में अनबैलेंस्ड इक्वेशन दी जाएगी और आपको उसकी बैलेंसिंग करनी है। तो केमिकल रिएक्शन दो टाइप की हो गई, एक होती है अनबैलेंस्ड और एक होती है बैलेंस्ड। ये क्वेश्चन तैयार कर देती है, क्वेश्चन तैयार हो जाता है, अनबैलेंस को बैलेंस करो, ठीक है। जैसे कि आयरन प्लस में एच टू ओ, ठीक है, ये क्या है, फेरिक ऑक्साइड है, प्लस में ये एच टू गैस है। ये यहाँ पे अनबैलेंस्ड इक्वेशन है। कैसे अनबैलेंस है ये देखो, मैं समझाती हूँ आपको कि ये अनबैलेंस्ड इक्वेशन कैसे है। आयरन के यहाँ पे वन मॉलिक्यूल है आयरन का, ये होता है लेफ्ट हैंड साइड, ये होता है लेफ्ट हैंड साइड और ये एरो के बाद में होता है राइट हैंड साइड, आर एच एस। जिसको बिल्कुल भी नहीं आता ना, कुछ भी करना नहीं आता, जो पता ही नहीं है कि केमिकल रिएक्शन क्या होती है, इक्वेशन क्या होती है, बैलेंस कैसे करते हैं, उसको इस वीडियो से बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी। इस चीज़ की मैं गारंटी ले रही हूँ, ठीक है, इस चीज़ की मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ में बोल रही हूँ। अगर ये वीडियो आपने अच्छे से सुन लिया और नोटबुक पेन लेके अच्छे से इसको एक बार करके देख लेना, तो आपका ये चीज़ जो है ना यहीं पे क्लियर हो जाने वाली है। इस चीज़ की मैं गारंटी लेती हूँ और ये एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसको नहीं करोगे तो आगे पढ़ना पड़ेगा, पढ़ना तो आपको पड़ेगा केमिस्ट्री में, ठीक है। तो अभी से समझ लो इस चीज़ को, राइट। एक होता है एल एच एस जो लेफ्ट हैंड साइड की तरफ होता है, एक होता है आर एच एस जो राइट हैंड साइड की तरफ होता है। तो आयरन का यहाँ पे सिंगल मॉलिक्यूल है क्योंकि कुछ भी नहीं लगा हुआ, ठीक है। आयरन का यहाँ पे सिंगल मॉलिक्यूल है ना, कुछ भी नहीं लगा हुआ। और यहाँ पे क्या है, एच टू ओ है, ये देखो एच टू ओ, ये दिख रहा है आप लोगों को। और यहाँ पे है ये आयरन ऑक्साइड, यहाँ पे एफ ई थ्री है, ओ फोर है, ठीक है, एफ ई थ्री ओ फोर। ये देखो अब यहाँ पे तीन मॉलिक्यूल्स हैं, यहाँ पे एक मॉलिक्यूल है। यहाँ पे मैं लिखती हूँ, ठीक है, इसको अच्छे से यहाँ पे एक्सप्लेन करती हूँ आप लोगों के साथ समझाने के लिए। यहाँ पे है हमारे पास में एफ ई प्लस में H two O gives F E three O four and H two, ठीक है। थोड़ा सा पेशेंस रखो, समझने की कोशिश करो। यहाँ पे ये बैलेंसिंग करनी है हमें, इक्वेशन बैलेंस बिल्कुल भी नहीं है ये। यहाँ पे तो सिंगल मॉलिक्यूल है, जहाँ पे जिसके आगे कुछ भी ना लिखा हो ना उसको एक मानेंगे, ठीक है। तो आयरन का यहाँ पे एक मॉलिक्यूल है, ठीक है। हाइड्रोजन सबको अलग अलग लेके चलेंगे, ऐसा नहीं है कि इसको एक मॉलिक्यूल मान लेंगे, ठीक है। ये अलग है, ये इसके अंदर अलग है, ये अलग है, आयरन वाला अलग है, ऑक्सीजन वाला अलग है, हाइड्रोजन वाला अलग है, ठीक है। हाइड्रोजन के आगे दो लिखा है, एच के आगे टू लिखा है, ऑक्सीजन के आगे वन है। ये वन आप लोगों को ऐसे समझना है, सपोज करना है, कुछ भी नहीं है तो वन मान के चलो, ठीक है। आप दूसरी वाली में देखो आयरन के नीचे तीन लिखा है, या तो आगे लिखा हो या नीचे लिखा हो, सेम बात है।
ओ के नीचे फोर है, प्लस में एच टू है, ठीक है। आयरन का वन मॉलिक्यूल है, जबकि आयरन के यहाँ पे तीन मॉलिक्यूल्स हैं। यहाँ पे एच टू है, जबकि यहाँ पे भी एच टू है, मान लिया, ठीक है, बैलेंसिंग है एच टू की। तो ऑक्सीजन का वन है, जबकि यहाँ पे ऑक्सीजन का चार है। बहुत आराम आराम से समझाया है, समझ में आया। यहाँ पे आयरन का वन है, यहाँ पे तीन है, वन और थ्री, बैलेंसिंग नहीं है। यहाँ पे भी थ्री होना चाहिए ना, आयरन का वहाँ पे भी तीन होना चाहिए, तभी तो बैलेंसिंग होगी। ऑक्सीजन का यहाँ पे एक है, यहाँ पे चार है, तो यहाँ पे भी चार होना चाहिए ना, तो इसको बैलेंस करेंगे, ठीक है। अब बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन क्या होती है, जैसे कि zinc sulphuric acid Z N S O four plus में एच टू, जिंक का यहाँ पे वन है तो यहाँ पे भी जिंक का वन ही है, एच टू है, यहाँ पे एच टू है, S O four S O four, मतलब एस का वन ओ का फोर, एस का वन ओ का फोर, ठीक है। तो ये बैलेंस्ड इक्वेशन है। अब केमिकल इक्वेशन की बैलेंसिंग कैसे करते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। वही पीछे वाला एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं हम लोग, ठीक है, ये वाला ही एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं और इसको हम लोगों को बैलेंस करना है क्योंकि ये अनबैलेंस्ड इक्वेशन है। सबसे पहले कुछ स्टेप्स हैं, आप लोगों से अगर स्टेप्स पूछे जाएंगे तो स्टेप्स लिखने, अदरवाइज क्या होता है मेनली तो केमिकल इक्वेशन को बैलेंस ही करना पूछते हैं कि कैसे आप लोगों ने बैलेंस किया। सबसे पहले आप ड्रॉ करेंगे boxes around each formula, change नहीं करना उन बॉक्सेस के अंदर कुछ भी। सबसे पहले ऐसे करके ना बॉक्स तैयार कर लेना है आपको, ठीक है, बॉक्स बना लेना है, ये एरो के आगे भी एरो के पीछे भी, लेफ्ट हैंड साइड में भी और राइट हैंड साइड में भी, ठीक है। Write the number of atoms of element reactant और प्रोडक्ट, जो एल एच साइड में प्रेजेंट है एटम्स के नंबर लिखोगे, ठीक है, हर एलिमेंट के कितने कितने एटम्स प्रेजेंट है वो लेफ्ट हैंड साइड में भी लिख दोगे और राइट हैंड साइड में भी लिख दोगे। दो चीज़ समझ में आई। सबसे पहले तो बॉक्सेस बनाओगे, जैसे कि यहाँ पे समझो ग्रीन कलर के पेन से समझाती हूँ, ठीक है। ये देखो यहाँ पे इसके आगे बॉक्स, आपने बॉक्स लगा लिया, इनके आगे आपने ऐसे करके बॉक्स लगा दिया, ठीक है। अब लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में नंबर ऑफ एटम्स लिख लिया। नेक्स्ट स्टेप देखो इसमें, जैसे कि सबसे पहले बॉक्स लगा दिया, आयरन के आगे भी, एच टू ओ के आगे भी, F E three O four के आगे भी और एच टू, ठीक है। ये हम लोगों ने, ये रिएक्टेंट्स हैं, ये लेफ्ट हैंड साइड वाले हैं और ये राइट हैंड साइड वाले हैं, ठीक है। एलिमेंट्स के नंबर लिखोगे, सबसे पहले लिखोगे नंबर, कितने नंबर हैं एलिमेंट्स के। आयरन है तो आयरन लिख दिया, एच है, अलग अलग लिखना है, ऐसा नहीं कि सबको साथ ही लिख दोगे, ठीक है। हाइड्रोजन अलग होता है, एलिमेंट्स लिखने हैं, ठीक है। एक बार पीरियोडिक टेबल को खोल के देखना, ऐसे लिखे होंगे हाइड्रोजन, क्लोराइड, सोडियम, पोटेशियम, ठीक है, ऐसे करके ये एलिमेंट्स लिखे होंगे, तो वहाँ से आप लोगों को आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन अलग है, ऑक्सीजन अलग है, ये एलिमेंट्स हैं, ठीक है। आपने आयरन को अलग लिख दिया, हाइड्रोजन को अलग लिख दिया, ऑक्सीजन को अलग लिख दिया, ठीक है। नंबर ऑफ एटम्स की बात करें, लेफ्ट हैंड साइड में आयरन का वन है तो आपने यहाँ पे लिख दिया वन, जबकि राइट हैंड साइड में एफ ई थ्री है तो यहाँ पे लिख दिया आपने थ्री। समझ में आ रहा है? कोई जल्दबाजी नहीं है, सब कुछ अच्छे से समझ में आ रहा है। आयरन का यहाँ पे कुछ भी नहीं लगा तो वन है, ठीक है, आपने यहाँ पे लिख दिया one. Okay, right hand side में एफ ई थ्री तो आपने लगा दिया थ्री। हाइड्रोजन का देखो लेफ्ट हैंड साइड में टू है, ये यहाँ पे टू है ना, तो लेफ्ट हैंड साइड में टू लगा दिया, राइट हैंड साइड में टू है, ये टू, ये बैलेंस है, ठीक है। ऑक्सीजन का देखो यहाँ पे ओ सिंगल है तो यहाँ पे आपने वन लगा दिया, और यहाँ पे ओ फोर है, ऑक्सीजन का देखो इधर ओ फोर है तो यहाँ पे आपने फोर लगा दिया। एक चीज़ और समझो, अगर ये रिएक्शन ऐसे कुछ ऐसे लिखा होता ना, अगर ऐसे लिखा होता ना एच टू ओ और आगे टू, ठीक है, अभी तो एच टू ऐसे लिखा हुआ है एच टू ओ, तो ओ के नीचे कुछ भी नहीं है तो सिंगल है। टू एच टू ओ लिखा होगा तो क्या होगा बताओ, टू इंटू टू, एच के पास में तो फोर हो जाएंगे ना, और ओ के पास में टू। कैसे पता चला हम लोगों को ये चीज़ का? कुछ कुछ Students को बहुत अच्छे से समझ में आ गया, कुछ को नहीं आया। अगर आगे लिखा होता है ना तो वो पूरे का माना जाता है कि इसके साथ में, तो हाइड्रोजन को जितने मॉलिक्यूल से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हाइड्रोजन के चार हो गए, ऑक्सीजन का भी बाहर लगाया हुआ है ना तो पूरा ही माना जाएगा ओ टू, ऐसे कहलाएगा, ठीक है। इतना स्टेप समझ में आया। इसके बाद में है थर्ड नंबर का step, start balancing with the compound that contains the maximum number of atoms. Maximum number of atoms किसके पास थे, चलो देखते हैं। आयरन के ऑक्सीजन के पास में चार, राइट हैंड साइड में ऑक्सीजन के पास में चार, तो इसी से शुरुआत करते हैं। इट में भी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट कुछ भी हो सकता है, या तो रिएक्टेंट में या प्रोडक्ट में, जो भी नंबर जिसका सबसे ज़्यादा होगा ना उसी को उठा लो सबसे पहले। एटम्स ऑफ ऑक्सीजन, रिएक्टेंट और प्रोडक्ट, इनिशियल क्या था, एच टू ओ था, तो यहाँ पे ऑक्सीजन का वन था, इनिशियल वन था, प्रोडक्ट में इसका चार था, F E three O four था, तो ऑक्सीजन यहाँ पे चार है, ठीक है। जो पूरी है ना उसको चार से मल्टीप्लाई कर दो, तभी तो बैलेंस हो पाएगा। इसको पूरा चार से मल्टीप्लाई कर दो, एफ ई थ्री ओ फोर, ठीक है, इसको पूरा चार से मल्टीप्लाई कर दो, जो एच टू है ना उसको चार से मल्टीप्लाई करो, वन इंटू फोर, ठीक है। एच टू ओ जो है उसको चार से मल्टीप्लाई करोगे, फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये क्या कहला, ये ओ के नीचे फोर आ जाएगा ना, तो देखो क्या बन गया, चार से मल्टीप्लाई करने के बाद क्या तैयार हुआ है। जो मैक्सिमम नंबर है उसको लिख दोगे, और जो बैलेंस करना है ना हमें, जो पार्ट बचा हुआ है, जो अनबैलेंस है, उसको हम उतने से मल्टीप्लाई कर देंगे। इतना समझ में आया।
Fe आगे फोर से मल्टीप्लाई कर दिया तो ऑक्सीजन बन गया ओ फोर, ओ फोर है यहाँ भी और यहाँ भी ओ फोर है, ठीक है। बहुत ही आराम से समझा रही हूँ, बहुत ही आराम से समझा रही हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। O four O four balance हो गया। अब आयरन को उठाएँगे, pick any of these element to proceed further. अब इसके बाद में क्या करना है हम लोगों को, इसका बैलेंसिंग तो हो गई ना, उसके बाद में हाइड्रोजन की भी बैलेंसिंग करनी पड़ेगी क्योंकि अब हाइड्रोजन का यहाँ पे तो चार हो गया जबकि यहाँ पे दो है, ठीक है। तो रिएक्टेंट में क्या है, ये रिएक्टेंट है और ये क्या है, प्रोडक्ट्स हैं। प्रोडक्ट्स में H के पास में टू है और यहाँ पे चार है, तो यहाँ पे दो और चाहिए ना हमें, तो इसको दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको कर देंगे हम लोग दो से मल्टीप्लाई, ठीक है, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे ना इसको, तो ये हमारे पास में हो जाएगा। H को हमने टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये फोर हो जाएगा हमारे पास में, राइट। और यहाँ पे भी हमारे पास में फोर था। अब समझो क्या है, यहाँ पे फोर था, यहाँ पे टू है, एट हो गया, तो यहाँ पे भी हमें फोर से मल्टीप्लाई करके इसको एट करना है। समझ में आया, खेल समझ में आया? ऑक्सीजन को बैलेंस करना था तो चार लगाना पड़ा हमें। अब हाइड्रोजन इसकी वजह से, पहले हाइड्रोजन बैलेंस था लेकिन इसकी वजह से गड़बड़ हो गया काम, तो यहाँ पे भी हमने क्या किया, इसको आठ बना दिया, आठ तो बन ही गए ना, फोर इंटू टू एट होता है। अब यहाँ पे भी क्या करेंगे हम लोग, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे फोर से, एट बन गया। तो यहाँ पे भी फोर एच टू ओ बन गया और यहाँ पे भी फोर एच टू, ठीक है। ऑक्सीजन बचा, ऑक्सीजन तो यहाँ पे बैलेंस ही है ना, और यहाँ पे भी बैलेंस है इसके साथ में। अब बच गया आयरन हमारे पास में, ठीक है, आयरन बच गया। आयरन देखो, थर्ड एलिमेंट को पिक करो, रिएक्टेंट की साइड में वन था, एफ ई वन, ओके, और यहाँ पे एफ ई थ्री था, तो थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री एफ ई बन गया, पूरी बैलेंस हो गई इक्वेशन। एक बार फिर से समझ लो क्या करना है, यहाँ पे समझो, चलो यहीं पे समझाती हूँ आप लोगों को। सबसे पहले क्या करना है गाइस, आप लोगों को बॉक्सेस बना लेने हैं, ठीक है, बॉक्सेस बना लेने हैं। उसके बाद में एलिमेंट्स लिखने हैं, नंबर ऑफ एटम्स लिखने हैं, ठीक है। एलिमेंट्स लिख दो, सपोज करो आयरन लिख दिया, यहाँ पे हाइड्रोजन लिख दिया, ऑक्सीजन लिख दिया। नंबर ऑफ एलिमेंट्स वन है, थ्री है, ठीक है, टू है, टू है, ओ का यहाँ पे सिंगल है, कुछ भी नहीं है, और यहाँ पे टू है, ठीक है। तो इन लो इनकी बैलेंसिंग कर लोगे, जो सबसे ज़्यादा होगा उसको उठाओगे, उसको बैलेंस करना शुरू कर दोगे, ठीक है। ऐसे करके ना आप बैलेंस कर लेना। उसके बाद में क्या है, next step is to check the correctness of the balancing equation. F E three, three molecules, three molecules, okay report, okay.
Eight molecules of H two, four into two eight होता है, यहाँ पे फोर इंटू टू, यहाँ पे एट मॉलिक्यूल्स हो गए हाइड्रोजन के, यहाँ पे भी सेम है, ठीक है। ऑक्सीजन का चार है, ओ फोर है, तो यहाँ पे भी ओ फोर है, राइट। ऐसे करके आप लोग इसको देख लेना लास्ट में कि ये इक्वेशन की बैलेंसिंग प्रॉपर है या नहीं है, जरूर करना चेक, ठीक है। एक भी गड़बड़ हुई तो मार्क्स कट जाएगा। लास्ट में write the symbols of the physical state कि सॉलिड है, लिक्विड है या गैस है। ये सॉलिड है तो सॉलिड लगा देना ब्रैकेट में, गैस है तो गैस लगा देना, ठीक है। ऐसे करके आप लोग इसकी बैलेंसिंग करेंगे। तो ये कुछ सेट, सेवन स्टेप्स थे बैलेंसिंग के, सात स्टेप थे बैलेंसिंग के, इंपॉर्टेंट था। अब इसके बाद में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो ये वाली चीज़ है ये आप लोगों को नहीं करनी है, कोरोजन एंड रेंसिडिटी आप लोगों को नहीं करनी है, ओके। तो समझना शुरू करो अब यहाँ से आप लोग, ठीक है, यहीं से आप लोगों को समझना शुरू करना पड़ेगा। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे कुछ रिएक्शंस दी गई हैं, वो रिएक्शंस के नाम क्या हैं? कॉम्बिनेशन रिएक्शन, ठीक है, कॉम कॉम्बो बनाना है, ठीक है, combi combination reaction, decompo decomposition reaction, displace displacement reaction, double displace displace, ठीक है। उसके बाद में है exo endo, oxy reduction, oxy reduce reduction का, ठीक है। Combination, decomposition, displacement, double displacement, exothermic, endothermic, oxidation और रिडक्शन, ये आपकी कुछ यहाँ पे केमिकल रिएक्शंस हैं, ठीक है। इनको हम लोगों को बारी बारी पढ़ना है। समझ में आया आपको? आप ऐसे ही आप ये तैयार कर लेंगे, वैसे notes भी मैं शेयर कर दूंगी इसके, लेकिन आप लोगों को ये तैयार करके और अपना नोटबुक के अंदर ये आप अच्छे से चिपका लेना पहले पेज पे, ठीक है। Exothermic, endothermic reaction, combination reaction, composition, displacement, double displacement, oxidation, reduction, corrosion, rancidity इसके अंदर आते हैं, ये हम लोगों को अभी नहीं पढ़ना है, राइट। डिकम्पोजिशन तीन टाइप का होता है। जब कोई भी चीज़ का डिकम्पोजिशन होता है, ब्रेक डाउन होता है ना, तो वो तीन टाइप से कर सकते हैं। थर्मली टेम्परेचर बढ़ा के कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को पास करके कर सकते हैं, फोटोकेमिकल, ठीक है, सनलाइट में कर सकते हैं। तो तीन टाइप से आगे कर सकते हैं इसका, वो भी हम लोग पढ़ेंगे कैसे करना है। तो these are the types of chemical reaction और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉम्बिनेशन, किसी चीज़ का कंबाइन, कंबाइन कर रहे हैं, ठीक है, किसी चीज़ को हम कंबाइन कर रहे हैं, ठीक है। कंबाइन करना, नेशन का मतलब होता है फॉर्मेशन, किसी चीज़ को कंबाइन करके रिएक्शन कराना।
वो रिएक्शन जिसके अंदर टू और more reactants combine to form one product. भाई जब कोई दो चीज़ कंबाइन होंगी तभी तो वो एक चीज़ बनेगी ना हमारे पास में, ठीक है। कभी भी कोई दो चीज़ कंबाइन होगी, जैसे ये दो फिंगर्स हैं, ये ए है ये बी है, ठीक है। अब इसने हमें रिजल्ट दिया ए बी, ठीक है। तो ए बी सपोज करो कुछ ऐसे, ये रिएक्टेंट्स हैं, ये प्रोडक्ट है, ये ए है ये बी है, इसने कंबाइन करके हमें प्रोडक्ट दिया दैट इज ए बी, ठीक है। ये है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। कैसे लिखोगे? Reaction in which two और मोर रिएक्टेंट्स, क्योंकि यहाँ पे ये रिएक्टेंट साइड में है ना और ये प्रोडक्ट साइड में है, प्रोडक्ट साइड में है, ठीक है। तो दो या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट कंबाइन करके हमें एक प्रोडक्ट देंगे, वन प्रोडक्ट देंगे। ए प्लस में बी ए बी, ए प्लस में बी गिव्स ए बी, ये है प्रोडक्ट, वो कहलाएगा कॉम्बिनेशन रिएक्शन। जैसे कि मैग्नीशियम प्लस में O two, magnesium oxide two M G O, ठीक है, दो कंबाइन होके एक रिजल्ट मिला है, एक प्रोडक्ट मिला है। Burning of coal, C plus में O two C O two, two H two plus में O two, two H two O, ये जो जितनी भी है ना आपकी एनसीईआरटी बुक में, ये आप लोगों को अच्छे से लिख लिख के देखनी है जो ये रिएक्शंस हैं, ठीक है। इसके बाद में है डीकम्पोजिशन रिएक्शन। डीकम्पोजिशन रिएक्शन क्या है? कोई भी चीज़ को डीकम्पोज करना मतलब ब्रेक डाउन करना, ब्रेक डाउन करना, ठीक है, ब्रेक डाउन करना किसी भी चीज़ का किसी भी रिएक्शन में। Reaction in which one compound, जब कोई एक कंपाउंड डीकम्पोज होता है टू और मोर कंपाउंड्स और elements, known as decomposition reaction, या फिर ब्रेक होता है, इसको लिख सकते हो ब्रेक होता है, ठीक है। नाम से ही पता चल रहा है ना, बस डेफिनेशन कैसे लिखनी है वो देखना है। ए प्लस में बी थे, ठीक है, कुछ भी ए बी था, ऐसे था, ऐसे है, और आपको ब्रेक डाउन करना है, डिकम्पोज करना है, तो ए अलग हो जाएगा और बी अलग हो जाएगा, ये एलिमेंट है, राइट। जैसे कि calcium carbonate C A C O three heat दिया, कैल्शियम ऑक्साइड प्लस में कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, कैल्शियम ऑक्साइड प्लस में कार्बन डाइऑक्साइड, राइट, इतना समझ में आया। इसके बाद में फेरस सल्फेट, ये फेरिक ऑक्साइड है, sulphur oxide, sulphur dioxide, sulphur trioxide, ठीक है। उसके बाद में है थर्मल डिकम्पोजिशन। मैंने बताया था थर्मल जो डिकम्पोजिशन होता है वो तीन टाइप से कर सकते हैं, टेम्परेचर रीड करके थर्मल, इलेक्ट्रिसिटी का कर सकते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रोलिसिस करा सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी पास करके करा सकते हैं हम लोग, और फोटो केमिकल वाला आ जाएगा, ठीक है, तीन टाइप का होता है। तो डिकम्पोजिशन समझ में आया, कोई भी चीज़ को हम लोग ब्रेक डाउन कर रहे हैं, ठीक है, ए प्लस बी के अंदर। आप लोग पीछे याद कर लेना रिएक्शंस को, राइट। जैसे कैल्शियम कार्बोनेट जो है कैल्शियम ऑक्साइड प्लस में सी ओ टू ब्रेक डाउन हो जाता है, तो ये आप जब एक बार लिखेंगे ना अपने हाथ से तो आपको याद हो जाएगी अच्छे से, ठीक है। The decomposition of a substance on heating, thermal का मतलब होता है टेम्परेचर, और टेम्परेचर से मतलब होता है हीटिंग, हीट करना, बढ़ा देना temperature, known as thermal decomposition. Lead nitrate को हीट करेंगे, लेड ऑक्साइड प्लस में नाइट्रिक ऑक्साइड, ठीक है, O2, राइट। समझ में आया इतना? इतना समझ में आया गाइज आप लोगों को? लेड नाइट्रेट मिला हम लोगों को, ठीक है, यहाँ पे लेड नाइट्रेट मिला। और हम लोगों को एक चीज़ देख, देखो आप लोग कि यहाँ पे ना ये ब्राउन कलर की फ्लेम्स निकल रही हैं, राइट, ब्राउन कलर की फ्लेम्स निकल रही हैं, तो इससे समझ में आता है कि हाँ यहाँ पे थर्मल डिकम्पोजिशन हो रहा है और हम लोगों को देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे हम लोग हीट दे रहे हैं ना, तो हम लोगों को रिजल्ट में आगे देखने को मिल रहा है कि ये थर्मल डिकम्पोजिशन कहलाएगा, ठीक है। अब है इसके बाद में इलेक्ट्रोलिटिक डिकम्पोजिशन। देखो मैं आपकी बुक में भी ये चीज़ दिखा सकती हूँ आप लोगों को कि आप लोगों को कैसे तैयार करना है इसको। जो ये मैंने आप लोगों को बताया ना कि ब्राउन कलर की फ्लेम्स निकल रही हैं, ठीक है, अ, ये देखो, ये आप लोग देख पा रहे हो, इस बुक के अंदर दे रखा है। अच्छा एक चीज़ मैं पीछे बताना चाहूँगी आप लोगों को, जो ये वाला एग्जाम्पल है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसका, क्योंकि ये क्वेश्चन भी बनता है इसके अं-, इसके ऊपर, और पीछे जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है उसके अंदर भी ये बहुत आया हुआ है। लेड नाइट्रेट जो है हीट करेंगे तो ये, अ, अ, लेड ऑक्साइड देगा और ये नाइट्रोजन डाइऑक्साइड देगा, एन ओ टू, ठीक है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड देगा और प्लस में ये ओ टू देगा, ठीक है। तो बहुत अच्छे से इसको याद कर लेना, राइट। अब इसके बाद में है electrolytic decomposition. Reactions which compound decompose into simpler on passing electricity. जब इलेक्ट्रिसिटी को पास करेंगे तो सिंपलर कंपाउंड्स में ब्रेकडाउन हो जाएगा। वही इलेक्ट्रिसिटी को पास कर रहे हैं, पूरी, पूरी डेफिनेशन सेम है, बस इलेक्ट्रिसिटी वर्ड लगा दिया ऑन पासिंग इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे ये बताया गया है सिक्स वोल्ट की बैटरी कनेक्ट कर दी, यहाँ पे ये रोड्स डाल दिए और दो टेस्ट ट्यूब लगा दिए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि क्या हो रहा है। जब इलेक्ट्रिसिटी को पास करेंगे ना in water, it decompose into hydrogen and oxygen. Water था, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन हम लोगों को यहाँ पे डिकम्पोज होके मिल रहा है, राइट। फोटोलिसिस और द फोटो डिकम्पोजिशन, लाइट, जब सनलाइट पड़ रही है तो इसका कलर चेंज हो रहा है। Reaction in which a compound decompose because of sunlight, sunlight की वजह से अगर चेंजमेंट आ रहा है तो फोटोलिसिस कहलाएगा या फोटो डिकम्पोजिशन। फोटो का मतलब होता है लाइट, लाइट का मतलब होता है सनलाइट, ठीक है। एग्जाम्पल जैसे कि सिल्वर क्लोराइड को, AgCl को जब हम लोग सनलाइट में छोड़ देंगे तो वो सिल्वर मेटल के अंदर डिकम्पोज हो जाएगा और क्लोरीन गैसेस के अंदर निकलेगी, ठीक है। AgCl white कलर का होता है, सनलाइट में छोड़ेंगे इसका कलर हो जाएगा चेंज, सिल्वर ग्रे कलर का हो जाएगा, मेटल मिल जाएगा हमें, ठीक है, और क्लोराइड। इसके बाद में है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होता है? डिस्प्लेस कर देना। जैसे आप बैठे हो यहाँ पे, यहाँ पे कोई और बैठा हुआ है, ठीक है, कोई यहाँ पे आया, यहाँ पे दो लोग हैं, आपने क्या कर दिया, अपनी पोजीशन चेंज कर दी, ठीक है। सपोज करो ये है, आ, ये है, ठीक है, ये दो बैठे हुए हैं। अब आप इसके साथ में आ गए और ये इसके साथ में चले गए, तो कुछ ऐसे बन गया, ठीक है, ये इसके साथ में आ गया और ये इसके साथ में, तो ये ग्रीन कलर हो जाएगा इसका, ठीक है, और इसका ब्लू कलर हो जाएगा, राइट, इसका हो जाएगा ब्लू कलर। इन दोनों ने चेंज कर लिया, इंटरचेंज हो गया, राइट। समझ में आया इतना पार्ट आप लोगों को? अब मतलब इतना थोड़ा सा आइडिया लगा कि क्या है chemical reaction in which more reactive element displace a less reactive element. जो ज़्यादा पावरफुल होता है ना हमेशा वही डिस्प्लेस करता है, और डिस्प्लेस करने में वही इंटरेस्टेड ज़्यादा होता है, ठीक है। जो बच्चे होते हैं जो आगे बैठते हैं क्लास में पढ़ने में ज़्यादा ऐसे होता है क्योंकि टीचर्स अटेंटिव रहना पड़ता है, टीचर कभी भी क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। हालांकि जो पीछे बैठते हैं क्वेश्चन तो उनसे भी पीछे पूछे जाते हैं, लेकिन जो आगे बैठता है ना वो ज़्यादा अटेंटिव रहता है, ठीक है, इसलिए बोलते क्लास में आगे बैठो। तो जो ज़्यादा रिएक्टिव होता है ना वो डिस्प्लेस कर देता है लेस रिएक्टिव एलिमेंट को, ठीक है, और वही डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहलाती है। इसको सब्सटीट्यूशन रिएक्शन भी बोलते हैं क्योंकि सब्सटीट्यूट हो जाते हैं, ठीक है, अपनी जगह छोड़ के ये दूसरी जगह पे चले जाते हैं, सब्सटीट्यूट हो जाते हैं। ए प्लस में बी, ये सी है, ठीक है, तो सिंगल डिस्प्लेसमेंट हुआ है यहाँ पे। ए जो है सी के साथ में चला गया, बी को बेचारे को अकेला छोड़ दिया। ए प्लस बी सी, दूसरा एग्जाम्पल ये है इसका, ए प्लस में बी सी, तो सी ए के साथ में आ गया, बी को बेचारे को यहाँ पे अकेला छोड़ दिया, ठीक है। ये है यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। एग्जाम्पल देखो, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं इसके। When zinc react with hydrochloric acid, it gives the hydrogen gas and the zinc chloride. Zinc जब रिएक्ट करता है हाइड्रोजन क्लोराइड के साथ में तो ये जिंक क्लोराइड प्लस में हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है, ठीक है। तो ये यहाँ पे है example, copper sulphate, zinc sulphate plus में कॉपर, ये डिस्प्लेस किया। कैसे डिस्प्लेस किया ये तो समझ लो आप लोग एक बार अच्छे से। देखो जिंक हाइड्रोजन क्लोराइड था यहाँ पे, जबकि सपोज करो ये ए है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ठीक है, तो जिंक क्लोराइड बन गया, ए प्लस में सी, बी को बेचारे को अकेला छोड़ दिया तो ये है बी। समझ में आया? ये है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ऐसे करके लिखोगे तो और अच्छे से समझ में आएगा। डबल डिस्प्लेसमेंट में क्या होगा, टू टाइम्स हो जाएगा, जैसे कि ए बी था, सी डी था, ठीक है, तो ए का सी के साथ में हो गया और बी का डी के साथ में कनेक्शन बन गया, ठीक है, A C B D. Reaction in which the ions are exchanged between the two reactants forming new compounds are called double displacement reaction. A B C D, A का सी के साथ में बन गया, दो रिएक्टेंट्स के बीच में आयन एक्सचेंज हो गए, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है। When solution of the barium chloride, barium chloride का सॉल्यूशन रिएक्ट करेगा किसके साथ में, सोडियम सल्फेट के साथ में, तो ये परसिपिटेट्स बना देगा, ठीक है, forming along with the sodium chloride. समझो, फिर से समझो, ए बी सी करके देखते हैं हम लोग, ठीक है, ए बी सी डी करके देखते हैं, उसी से समझ में आएगा। ये देखो बैरियम ये एक है, क्लोराइड ये दो है, सोडियम ये तीन है, सल्फर ऑक्साइड ये चार है, ठीक है, डी लिख देती हूँ, राइट। अब ये देखो बैरियम क्लोराइड ये एक है, बैरियम ने क्या किया, किसके साथ में बना लिया, डी के साथ में पेयर बना लिया, तो ए डी हो गया, ए डी प्लस में बी सी, ठीक है। बी क्या है? क्लोराइड है, और सी क्या है? सोडियम है, तो ये एन ए सी एल बन गया, बी सी ऐसे करके बना लिया, तो ये हो जाएगा डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है। ये है double displacement reaction. When sodium hydroxide, a base react with the hydrochloric acid, sodium chloride and water are formed. Sodium hydroxide water के, अ, एच सी एल के साथ में रिएक्ट करेगा तो सोडियम क्लोराइड सोल्ट बन जाएगा, और ये है परसिपिटेट, अ, सोल्ट बन गया। जो परसिपिटेट होते हैं वो सॉलिड होते हैं, ठीक है, और वाटर, यहाँ पे वाटर बन रहा है। परसिपिटेशन रिएक्शन में क्या होता है, सॉलिड तैयार हो जाते हैं, परसिपिटेट्स हैं, ठीक है। ये जो आप लोगों को नीचे डायग्राम में दिख रहा है ये परसिपिटेट्स हैं, ये है सॉलिड, कुछ भी सॉलिड तैयार हो रहा है। The reaction in which the precipitate is formed by mixing of aqueous solutions of दो सोल्ट, दो सोल्ट को तैयार करेंगे तो एक तीसरा सोल्ट बन जाएगा, तीसरा परसिपिटेट बन जाएगा। जैसे कि N A two S O four, B A C L two barium chloride, B A S O four, two N A C L. ये क्या है, यहाँ पे एक्वस मीडियम में अगर डालेंगे तो वो सॉल्ट बन जाएगा। ये है परसिपिटेट, परसिपिटेशन रिएक्शन, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। आज का लास्ट टॉपिक है oxidation and reduction reaction, important है, थोड़ा कंफ्यूजिंग है, ठीक है, अच्छे से समझना तो कंफ्यूज नहीं होगे। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है ए के पास में, बी के पास में नहीं है। अगर तो जो ए मॉलिक्यूल है अगर इसके इलेक्ट्रॉन हट जाते हैं तो ये ऑक्सीडाइज हो जाता है, ठीक है। लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या कहलाता है, ऑक्सीडेशन। तो आप लोगों से डेफिनेशन पूछी जाएगी कि ऑक्सीडेशन क्या होता है, तो you will write loss of electrons is known as oxidation reaction, ठीक है। बी है, इसके पास में कुछ भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, लेकिन यहाँ पे इसका रिएक्शन में यहाँ पे एक ये आके इलेक्ट्रॉन अटैच हो गया, तो रिडक्शन क्या है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। रिडक्शन क्या है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। अगर इलेक्ट्रॉन आ जाता है तो वो रिडक्शन कहलाता है। अब अगर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन की मैं भाषा में बात करूं तो क्या है oxidation, addition of oxygen, oxidation है, ऑक्सीडेशन, डेशन मतलब फॉर्मेशन, ऑक्सीजन मतलब ऑक्सीजन, ठीक है, ऑक्सीजन ऐड हो रहा है या फिर हाइड्रोजन का रिमूवल हो रहा है, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन में आप लिख सकते हो कि रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन या फिर एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। इतना क्लियर हुआ। अब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है, ऑक्सीडेशन में तो ऐड करते हैं ना ऑक्सीजन को या फिर हाइड्रोजन को हटा देते हैं, लेकिन जो एजेंट होते हैं वो क्या करते हैं, which gives oxygen for oxidation is called oxidizing agent. जो सब्सटेंस ऑक्सीजन लेके आते हैं ना ऑक्सीडेशन कराने के लिए, वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहला देंगे, क्योंकि वो ऑक्सीजन को लेके आ रहे हैं ऑक्सीडेशन के लिए, ठीक है। दस या फिर the substance which remove hydrogen, hydrogen को हटवा देते हैं या फिर जो सब्सटेंस, वो एजेंट कहलाते हैं। एजेंट क्या करते हैं, कोई भी एजेंट है, उसको पकड़ के लेके आया ऑक्सीजन को, ठीक है, ऑक्सीजन को लेके आया तो वो ऑक्सीडे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहला देगा। या फिर उसने हाइड्रोजन को रिमूव कर दिया, रिमूव कर दिया तो वो क्या कहलाएगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहलाएगा, ठीक है। एजेंट या तो हाइड्रोजन को रिमूव करवा दो या ऑक्सीजन को ऐड करवा दो, ऑक्सीडेशन है। रिडक्शन में अपोजिट हो जाएगा, रिडक्शन में क्या हो जाएगा, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन को ऐड करो या फिर ऑक्सीजन को हटा दो, ठीक है। रिड्यूसिंग एजेंट क्या करेगा, which gives hydrogen for the reduction, reduction process के लिए जो हाइड्रोजन लेके आएगा वो रिड्यूसिंग एजेंट कहलाएगा। जो इलेक्ट्रॉन्स अगर हट रहे हैं, रिलीज ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहे हैं तो वो ऑक्सीडेशन कहलाएगा। यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन थे, यहाँ पे नहीं है, ठीक है। इस रिएक्शन में बी के पास में इलेक्ट्रॉन नहीं है, यहाँ पे आ गए तो ये रिडक्शन, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर रहा है, ठीक है। The substance which remove oxygen is called reducing agent, ठीक है। ऑक्सीडेशन रिडक्शन इस बात से समझो अच्छे से, इससे समझो, और यही आप लोग लिख के आओगे एग्जाम्पल के तौर पे। सी यू ओ प्लस में एच टू हीट करेंगे, सी यू प्लस में एच टू ओ, कॉपर ऑक्साइड है, सी यू ओ कॉपर है, कॉपर है, ठीक है, सी और इसके साथ में ऑक्सीजन भी है, कॉपर के साथ में ऑक्सीजन है। अगर यहाँ पे ऑक्सीजन हट गया, यहाँ पे सी यू बचा है ना सिर्फ, तो ये रिडक्शन कहलाएगा, क्योंकि जो हमारे पास में ओ टू है ना वो रिड्यूस हो चुका है, ठीक है, ओ टू जो है हट चुका है, लॉस हो चुका है ओ टू का, ठीक है। एच है, एच के पास में ओ आ गया तो यहाँ पे एडिशन हो रहा है ऑफ ओ टू, ठीक है, एडिशन हो रहा है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन। और ये पूरी क्या कहलाएगी, जहाँ पे ऑक्सीडेशन भी होता है रिडक्शन भी होता है, वो रेडॉक्स रिएक्शन कहलाती है। जैसे कि जिंक ऑक्साइड प्लस में सी, अब यहाँ पे ऑक्सीजन लगा हुआ इसके साथ में, अगर ऑक्सीजन हट जाएगा तो रिडक्शन कहलाएगा, अगर इसके साथ में ऑक्सीजन ऐड हो गया तो वो ऑक्सीडेशन कहलाएगा, और ये कंप्लीट कहलाएगी रिडॉक्स रिएक्शन। ओके, अब इसके अंदर क्या है ये आप लोग मुझे बताना, ठीक है। ये क्वेश्चन है आप लोगों को करना है, ये आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में करके बताओगे क्या रिड्यूस हुआ है, क्या क्या ऑक्सीडाइज हुआ है, ठीक है। ऑक्सीजन हट जाता है, रिमूव हो जाता है, ऑक्सीजन रिमूव हो जाएगा, रिडक्शन कहलाएगा, ठीक है। ऑक्सीजन ऐड हो जाएगा तो ऑक्सीडेशन कहलाएगा। इस बात से ये समझ जाना, ठीक है। चलिए, एक्सोथर्मिक रिएक्शन और एंडोथर्मिक रिएक्शन भी है, छोटा सा टॉपिक, चलो देख ही लेते हैं। एक्सोथर्मिक में क्या है, हीट रिलीज होती है, formation of product is called exothermic. जब कोई भी प्रोडक्ट बनता है तो हीट निकलती है, ठीक है। जैसे रेस्पिरेशन होता है, C six H twelve O six, six C O two, six C O two plus में सिक्स एच टू ओ और एनर्जी, ये एनर्जी हीट की फॉर्म में निकल रही है, ठीक है। अब ऐसे ही C A O H two O, calcium hydroxide बना था यहाँ पे, और एनर्जी, एनर्जी की फॉर्म में निकल रही है, हीट की फॉर्म में निकल रही है, मतलब ये क्या है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ठीक है। एंडोथर्मिक रिएक्शन क्या है, जहाँ पे हीट एनर्जी लगती है, एब्जॉर्ब हो जाती है, यहाँ पे हीट एनर्जी लगेगी तब ये सी ए ओ और सी ओ टू के अंदर बनेगा, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट जो है कैल्शियम ऑक्साइड प्लस में सी ओ टू के अंदर बनेगा जब इसके अंदर हीट एब्जॉर्ब होगी, तो जब एब्जॉर्ब होगी तो एंडोथर्मिक।
एंडो मतलब अंदर ही रह जाएगी एब्जॉर्ब होके, एक्सो मतलब बाहर निकल जाएगी, ठीक है। तो ये है आपका पूरा चैप्टर। आई थिंक आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा गाइस। चलिए आज कंप्लीट यहीं पे ख़त्म करते हैं, चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा। एक लाइक कर दो प्लीज़ और वीडियो को शेयर कर दो जितना हो सके। कल मिलेंगे, bye, till then take care. अच्छे से पढ़ाई करो, ठीक है, अच्छे से समझो, कुछ समझ में नहीं आता तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना। चलिए बाय बाय।